जेहन दोस्तों कैसे हो अपलोगा यो पच्छे ही होगे दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो computer operator वाली vacancy है उसमें आपको computer की त्यारी कहां से गरनी है computer एक ऐसा subject है computer operator वाली vacancy में जिसके अकेले 80 questions आने वाले हैं 160 मैंस है मतलब आधा paper computer के questions का ही आने वाला है तो आपका computer strong होना बहुत जरूरी है और आपका सही book से computer की त्यारी करना बहुत जरूरी है अगर आपने गलती से भी एक गलत book choose कर ली computer की त्यारी के लिए तो फिर कहीं न गहीं आप exam की cut off से बाहर हो जाओगे क्योंकि उस book में वो syllabus ही नहीं होगा जो आपका computer operator वाले exam में आने वाला है क्योंकि computer operator के exam में जो syllabus आता है वो advanced level का होता है normal computer नहीं पूछा जाता है जो 2-4 person हमारे railway में या SSC में computer आता है तो SSC में भी questions आते हैं वो basic level के होते हैं लेकिन computer operator वाली परिक्षा में जो questions आते हैं वो थोड़े advanced level के होते हैं वो graduation level के होते हैं भले ही 12th level का ही exam है लेकिन computer के questions advanced level के ही होते हैं ठीक है क्योंकि साथ में requirement है एक साल के computer के diploma की तो जाहिर सी बात है जिसने computer का एक साल का regular diploma की आता होगा उन्हें आप लोग पढ़ भी रहोगे सायद और बुक अच्छी हैं मैं यह नहीं कर रहा वो भुक खराब हैं जैसे घड़ना चक्र है youth completion times है किरन publication की एक mock वाली बुक है जिसमें 1890 plus questions है एक में 8000 plus questions है कई सारी बुक तरह तरह की अलग अलग precautions की हैं जो अच्छी बुक हैं लेकिन वो और एक्जामों के लिए हैं आपके computer operator वाले exam के लिए वो भुक sufficient नहीं हैं जैसे अगर हम बात करें करन publication वाली बुक की वो SSC के लिए west है ठीक है इसके अलावा अगर हम बात करें परेक्षामंदन की बहुत अच्छी वुक है परेक्षामंदन की मैंने कई चात्रों को रिकमंड की है कि आप ये बुक जरूर पढ़ना बुक बहुत अच्छी है और जो भी questions परेक्षाओं में आयो हुए हैं चाहें वो बैकिंग की परेक् पढ़नी है computer की जो advanced level हो ठीक हैं तो आप इस समय जिस भी बुक से त्यारी कर रहे हो computer operator वाले exam में computer वाले subject की तो आप एक बार topic wise अपना slaves download करना और फिर उस बुक से match करना कि आओ उस बुक में पूरा slaves है अगर है तो बुक sufficient है लेकिन अगर उस बुक में वो slaves नहीं है तो फ problem है उस बुक में sub subject है reasoning भी है GKGS भी है current affairs भी है और computer science भी है आपको एक ऐसी बुक वाई करनी है जिसमें computer advanced level का हो और वो बुक केवल आपकी परिक्षा के लिए ही बनाई गई हो especially ठीक है तो पहले तो ऐसी बुक आपको select कर दी है मैं आपको दो बुक बताऊंगा आप जो च प्रिक्षा है जनमें computer के प्रिसंट पूछे जाते हैं जो TCS company देखतर पूछती है वो भी है उसमें और आपका पूरा syllabus youth competition वाली book में है लगख 300 रुपे के आसवास वो बुक है इसके इलावा दूसरी book किया जब बात करूं मैं तो दूसरी book है नीलकंट प्रिकासन की वो भ है लेकि नीलकंट वाली भी मुझे बहुत अच्छी book लगी लगवक 500 रुपे के आसवास वो बुक है तो आप इन दोनों में से कोई एक book buy कर लो अब तक आप चाहें परिक्षा मंतन से पढ़ रहे थे यहां किरन पब्लीकेशन वाली book से यहां फिर घटना चक्र वाली book से बहुत अच्छी वात है लेकिन वह sufficient नहीं है अगर आपने online त्यारी की है computer वाले subject की YouTube पर आपने notes वनाए है तब भी आपको मैं suggest करूंगा एक book इन दोनों में से आपको जरूर वाई करनी चाहें क्योंकि जो subject हम book से पढ़ते हैं वो हमें ज्यादा समय तक याद रहता है और book से ही हमें अधिकतर पढ़ा ही करनी चाहिए online ज्यादा पढ़ा ही नहीं करनी चाहिए online पढ़ा हुआ थोड़े समय तक ही हमारे दिमाग में store रहता है कुछ समय के बाद हम उसे भूलने लगते हैं तो आपको notes बनाने की आपको ज़रूर नहीं है अगर आपने आप तक बना उसके साथ साथ आपको mock test भी लगाने है mock test चाहां तो आप online लगा सकते हो आप test book के वाई कर सकते हो अच्छे mock test है या फिर उसके लावा आप अगर offline नहीं चाहते हो तो अरीहंत का जिसमें 15 practice set हो कम सकूं ऐसा एक practice set वाई कर लिजिए वो भी ठीक है और आप proper time लगा के फिर mock test लगाने हैं आपको उसमें mock test भी चोरी वागेरा मत करना आप लोग कि अगर कोई present नहीं हो रहा तो चलो एक बार solution देख लेते हैं तो ऐसा बिल्कुल मत करना खुद को दोखा मत देना चाहें आप सारी दुनिया को दोखा देतो ठीक है बनना आपका ही नुकसान होगा तो आपको लगा है मेरे तो 120 नंबर आ रहे हैं 130 आ रहे हैं तो जो भी आप धीर आपके नंबर बढ़ेंगे तो कहीं नहीं आपका एक confidence बिल्ड होगा और जब आपको लगा होगे तो फिर जो आपकी गलतियां है वो भी आपके सामने आएंगी फिर आप उन गलतियों को सुधा होगे तो आपका selection हो जाए यार जदा attention मतलो अच्छे से त्यारी करो और जो जो बुक पे नहीं तोनों बुक बताएं इन दोनों में से एक बुक जरूर रुबाई कर लेना यूद कमटी से टाइंक्स वाली कर लेना अगर ज्यादा रुपे नहीं हो तो बुक भी अच्छी ह है ठीक है ऐसा नहीं है कि 540 वाली ही बुक अच्छी होगी 300 वाली अच्छी नहीं होगी बुक दोनों ही प्रॉपर आपके एक्जाम के लिए ही बनी हुई है ठीक है पहले ऐसा होता था कुछ साल पहले जो 2016 या 18 में जो वैकेंसी के एक्जाम होए थे उस समय computer की इतनी बुक उनलाइन अवाई लेवल नहीं थी लेकिन अब सुविधाएं हैं तो आप उनका लाव उठाइए जो वो कब तक पड़ रहे थे उसे भी complete करिए जल्दी और दोबारे नहीं हुख लगा लीजिए ठीक है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज झाल झाल